Good afternoon students. आज हम इंग्लिश में एक स्टोरी कर रहे हैं जिसका नाम है What are those boys doing. वो लड़के क्या कर रहे हैं। डूइंग मतलब कर रहे हैं, दोज मतलब वो, व्हाट मतलब क्या। तो वो लड़के क्या कर रहे हैं, वो बॉयज़ क्या कर रहे हैं। Tanya is a Russian girl. She is Meena's pen friend. Tanya नाम की एक लड़की है जो कि रशियन गर्ल है। रशियन मतलब रशिया से है। रशिया एक कंट्री है, जैसे हमारी इंडिया एक कंट्री है, एक देश है, वैसे ही रशिया एक देश है और वहाँ की रहने वाली लड़की तान्या है, रशिया से है तो हम बोलेंगे रशियन। जैसे इंडिया है, इंडिया के रहने वालों को हम कहते हैं इंडियन, वैसे ही रशिया के रहने वालों को रशियन। तो रशियन गर्ल है वो। She is Meena's pen friend. वो मीना की पेन फ्रेंड है। पेन फ्रेंड क्या होता है? मैंने आपको बताया था, पेन फ्रेंड का मतलब होता है जो पत्र के माध्यम से दोस्त बना हो, यानी जिसे आप चिट्ठियाँ लिखो और उस माध्यम से वो आपका मित्र बने। Today she is in Meena school. तो आज वो मीना के स्कूल में है। She is near the playground with Meena. तो वो प्लेग्राउंड के पास है मीना के साथ। तो जो तान्या है वो रशियन लड़की है, मीना की फ्रेंड है। अब ये जो रशियन लड़की है तान्या, ये मीना के स्कूल में आई है और प्लेग्राउंड के पास खड़ी है मीना के साथ। अब ये तान्या कहती है, What are those boys doing. वो लड़के क्या कर रहे हैं। तो मीना उसको आंसर देती है, they are playing. वो खेल रहे हैं। फिर तान्या पूछती है, What are they playing. वो क्या खेल रहे हैं। Meena, they are playing hide and seek. वो हाइड एंड सीक खेल रहे हैं। हाइड एंड सीक क्या होता है? छिपन छिपाई खेलते हैं ना, लुक्का छिपी खेलते हैं जैसे, तो उसे हम कहते हैं हाइड एंड सीक। तो मीना कहती है वो हाइड एंड सीक खेल रहे हैं।
फिर तान्या कहती है, Arif is hiding behind a bush. जो आरिफ है वो एक बिश बुश के पीछे छुपा हुआ है। हाइडिंग मतलब छिपा हुआ, बुश मतलब झाड़ी, तो वो एक झाड़ी के पीछे छुपा हुआ है। मीना कहती है, now look, Amit is walking on tiptoe. तो अब वो कहती है कि देखो, अब देखो, जो अमित है वो टिप टो पे चल रहा है। टिप टो क्या होती है? जो हमारा पाँव होता है उसकी जो फिंगर्स होती हैं हम उसे कहते हैं टो, टोज़। तो टोज़ की जो टिप होती है, जो आगे का हिस्सा होता है, तो जब हम पाँव के इस तरीके की जगह ऐसे करके चलते हैं, बिल्कुल पंजों की, पंजे के बल चलते हैं, तब हम उसे कहते हैं टिप टो। तो अमित टिप टो के सहारे चल रहा है, टिप टो पे चल रहा है। अब तान्या कहती है हंसते हुए, hurray, Amit is catching Arif. जो अमित है उसने आरिफ को कैच कर लिया, यानी पकड़ लिया। तो क्या था, वो हाइड एंड सीक खेल रहे थे। हाइड एंड सीक में आरिफ छुपा हुआ था, अमित टिप टो पे चलते हुए उसे ढूंढ रहा था और फिर क्या हुआ, अमित ने आरिफ को ढूंढ लिया। अब मीना कहती है, let's go to the other playground. अब हम दूसरे प्लेग्राउंड में चलते हैं। तान्या कहती है, ओह, here the girls are also playing, कि यहाँ लड़कियाँ भी खेल रही हैं। What are they playing, वो क्या खेल रही हैं? मीना कहती है, they are playing the parcel game. तो आपने पार्सल गेम सुनी होगी, पासिंग द पार्सल. इसमें लोग इस तरीके से सर्कल में या इकट्ठे ग्रुप में बैठते हैं और जैसे इसके हाथ में एक पार्सल दिख रहा है ना, एक पोटली जैसी या एक बॉक्स, तो ये इसको पास करते हैं, यानी पहले ये लेगी, जब म्यूज़िक बजेगा तो ये इसको देगी, फिर ये इसको देगी, फिर ये इसको देगी, वापस ऐसे घूमते हैं जब तक म्यूज़िक चलता है। और जैसे ही म्यूज़िक बंद होता है, फिर जिसके हाथ में पार्सल होता है उसको वो पार्सल के अंदर से जो चिट्ठी निकलेगी वो काम करना पड़ता है। तो ये होती है पार्सल गेम। तो वही मीना बता रही है कि वो पार्सल गेम खेल रहे हैं। तो आज हम इतना ही करेंगे, बाकी हम नेक्स्ट टाइम करेंगे। Thank you students.